कि इस मांग का कोई अंत है 20 लो और 30 रुपए का इस पर भी दे सकते हैं और अंत में जब परिवास नियोजन की बात आईगी तो नियोज भी फुफ्त में ही देना पड़ेगा है ना मेरा सवाल था कि मैम अगर हर लोग को जो भी लोग है इनको स्कूल में अगर पोसाग की पैसा दिया जाता है फिर साधी के बाद भी पैसा दिया जाता है जब साधी हो जाता है लड़की का तो फिर उसके बाद फॉर्श आने पे भी लड़की को चोघ यह छी साधा मिलता है इंटर में फिर भी यह में 50 अजर मुलता है तो सरकार हम लोग की एक छोटा सा जो जो की काफी ज़्यादा महांगा नहीं है सिर्फ 2019 दाम है तो क्या सरकार हम लोग को वो नहीं दे सकते हैं, सिर्फ में पैड के लिए अपने का जवाब तो सब लोग सुने ही थे ना आप लोग तो इंत्या बतलब वो गुशा के बोली या ऐसे ही नॉर्मल बोली थी वो नॉर्मल ही बोली थी गुशा कर नहीं बोली लेकिन देखने में लग रहा था कि वो अगर माल लीजे सरकार सब कुछ देही रही है तो यह सने प्रिपेड कोई बड़ा चीज नहीं है तो मैं कोई बड़ा चीज नहीं मांगी हूं और प्लस में हम मैडम को यह भी नहीं बोले कि मैडम आप हमको दीजी है जैसे में खरीद लूंगी ठीक है ना 30 या 40 का होगा उ कुली है तो यहां कि लोग अगर सरकार से मिल सकते हैं नहीं ना मैडम से मिलने के लिए कितना यह हुआ तर जब तो सरकार से वह सहता हो गहीं कि अम लोग मैडम से यह बात रहे हम न किस खलाश के पर थी हैं वी आप पार्ट वॉन आपको पता है मैडम को ब्यान के बाद कितना बवाल मचा हुआ है पता था अंचल हमनने को इतना भॉय जोड़ सोच हो एपी इतना अधाने आक रखड सेक्रानed वो मेरी कोई जैसे और सब डिसकस चल रहा था ना मैडम कुछ बोल रही थी और लड़की कुछ बोल रही थी उसी पर मेरा भी दिमाग किया कि अगर सरकार ये सुविधा दे सकती है तो क्या 3020 रुपे का जो इसने परी पैड हो कोई थोरी न कीमती है ये बयान के बाद आपके मैं सरकार से मतलब मैं अपना बात रखना चाहती हूं कि जितने भी सरकारी कॉलेज है या फिर सरकारी स्कूल है जब हम लोग हम भी पास किये थे उसके बाद पैसा लगा 4000 5000 लग जाता तो वो सरकार से में हाज जोड कर बिंती करती हूं कि ये मुपत में किया जाए जैसे पा अब लोग सोची है लेकिन मेरे तरफ से मैडम की बात को हमको कोई भी बुरा नहीं लगा है और जो भी बोली मैडम कुछ सोची कर बोली होंगी वह आई आई एस एस है तो बहुत कुछ जरूर सोची कर बोली होंगी हो सकता है वह यह भी सोच कर बोली होंगी कि हम लोग अप लिटने आओ स्वेखार को पलना चाहूंगा ऑसमे紐 साइद को अत्मनिर्वर भी बनाना चाहती होंगी सर्कार को भी बूडा नहीं लगना चाहिए जैसे मेडम जो बात?? वाली कि स्वेखार पे निर्वर नहीं रहनाधा चाहिए तो मेरे परिवार है मेरे जो भाईया हैं वो कम आते हैं तब हम लोग खाते हैं सरकार थोरी ना हम लोग को घर में खाना बना देते हैं वो तो सुपधा है कि सब लोग को दिये हैं तो हम लोग को भी दिये अब सरकारी स्कूल में हम लोग पढ़ते हैं जो भी बच्चे लोग पढ़ते हैं सब को तो सरकार नहीं चला रहा है ना अभी फोट इस चला रहा है तब ही ना घाना बनागा अगर नहीं बना जाएगा चलाने तो सरकार थो एक हम करेंसे उम्मीद थो ही ऐसे सरकार तो बहुत कुछ की हैं लेकिन हम लोग को पता नहीं चल पाता मुझना जो करेंगें लेकिन लोग को पता ही नहीं राता है तो भड कहते मैं डें धिक खतम तो इसके लिए भी बात हुआ था वहां पर तो सरकार से ये भी गुजारिस करूंगी कि कोई भी अगर सरकारी योजना है या लाव हो वो गरीब जैसे सुलम बस्तियों के जो लोग होते हैं उन तक नहीं पहुंच पाते हैं उनके लिए भी कुछ किया जाए